भारत सरकार देश के नागरिकों के जन कल्यान एवं स्वास्थ्य कल्यान के लिए आयुश्मान काड योजना का संचालन कर रही है। अगर आप भी ऐसे वर्ग से संबंध रखते हैं जिनकी आर्थिक स्थिती बेहत कमजोर है तो आपको भी आयुश्मान काड योजना की जनकारी होना चाहिए। आयुश्मान काड ऐसा दस्तावेज होता है जिसके तहट देश के गरीब नागरिकों के लिए पांच लाख तक का मुफ्त इलाज प्रदान किया जाता है। आयुश्मान काड अपलाई आउनलाइन प्रक्रिया को साजह करने वाले है जिसका आप चरणबध तरीके से पालन करके आवेदन पूरा कर सकते है। और फिर सब कुछ सही पाए जाने के बाद में आपका आयुश्मान काड बना दिया जाएगा और फिर आप भी फ्री इलाज पाने के लिए पात्रमाने जाएंगे और आपको भी पांच लाख तक का फ्री में इलाज मिल सकेगा। आयुश्मान काड बनवाने के लिए आप सभी नागरिकों को इसका ओनलाइन माध्यम से आवेदन करना होगा। आप सभी नागरिक आयुश्मान काड का आवेदन इसकी ओफिशल वेब साइट पर जाकर पूरा कर सकते हैं। आयुश्मान कार्ड बनवाने के बाद आप सभी के लिए जरूरत पढ़ने पर मुफ्त इलाज की सुविधा प्राप्त हो सकेगी, जिसके तहट आप इलाज के दौरान कोई खर्च नहीं उठाना पड़ेगा. भारत सरकार देश की जनता के सेवा हित के लिए आयुश्मान कार्ड योजना का संचालन कर रही है. यह योजना देश के गरीब नागरिकों को मुफ्त में इलाज प्रदान करती है. इस योजना का मुख्य उद्देश्य, देश की जनता को स्वास्तिय रखना है एवं लोगों की बड़ी से बड़ी बीमारी को जड़ से खत्म करना है। बड़ी गंभीर बीमारीों का मुफ्त में इलाज हो पाना इस योजना के चलते ही संभव हो पाया है। इस योजना के तहट भारत सरकार के द्वारा अब तक लगभग 30 करोड आयुश्मान कार्ड बनवा दिये हैं। इसके बाद होम पेज में उपस्थित बेनिफिश्यरी लॉगिन के विकल्प पर क्लिक करें। अब आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको अपने मोबाइल नंबर को दर्ज करें। इसके बाद आपके नंबर पर OTP आएगी उसे OTP बॉक्स में दर्ज क पश्चात EKYC का विकल्प मिलेगा उस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपको ऑंथेंटिकेशन की प्रक्रिया को पूरा कर लेना है उसके बाद फिर से एक पेज खुल जाएगा। इस पेज में आपको आयुश्मान कार्ड बनवाने वाले व्यक्ति का चैन करना है। अ अब आवेदन फार्म खुल जाएगा, जिसमें आवेदन फार्म खुल जाएगा।